हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपके अपने चैनल हिंदी मिरर पर स्वागत है। दोस्तों, आज आपका PRACTICE SET है सोलह और मुझे उम्मीद है आप सभी तैयार हैं PRACTICE SET के लिए। पंद्रह हम कर चुके हैं। आज सुबह ही आपको पंद्रहवां सेट दिया था और आज आपका ये सोलहवां सेट है। तो जितने भी पंद्रह सेट अभी तक हो चुके हैं तो इस हिसाब से आपके प्रश्न जो है इकट्ठे होते जा रहे हैं। तो आपके ढाई सौ से ऊपर ये प्रश्न हो चुके हैं। धीरे धीरे ये आपके पाँच सौ और जब तक आपका एग्ज़ाम आएगा तो एक हज़ार की सीरीज़ आपके पास ये हो जाएगी MCQ की। और मुझे लगता है जब हम एक हज़ार की सीरीज़ ये पूरी कर लेंगे तो आपके पास इतना कंटेंट होगा, इतने MCQ होंगे, तो इनसे बाहर क्या आएगा और, है ना। तो अगर वीडियो पसंद आ रही हैं तो लाइक एंड शेयर करते रहिए। और आज सुबह बहुत अच्छे कमेंट मिले मुझे वीडियो पर, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। दोस्त पीडीएफ के बारे में पूछ रहे थे, तो पीडीएफ टेलीग्राम का चैनल है, वो हम लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगी, तो आप वहाँ से पीडीएफ भी ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आपके आज के प्रश्न। कांग्रेस, उन्होंने कांग्रेस के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता की। सूरत फूट के बाद उन्होंने उदारवादियों का नेतृत्व किया। उन्होंने दक्षिण अफ्रीका पहुंचकर गांधी जी के साथ महत्वपूर्ण सेवा की। उन्होंने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की। निम्नलिखित व्यक्ति, व्यक्तियों में से जिस पर उपयुक्त कथन चरितार्थ होते हैं वह है, कौन है? दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, महादेव गोविंद रानाडे या फिर गोविंद गोपाल कृष्ण गोखले। तो इनमें से हमें बताना है कौन है। तो आपका इसका उत्तर अगर आप लगा रहे हैं डी गोपाल कृष्ण गोखले, तो आप बिल्कुल सही जा रहे हैं। तो देख लीजिए इसकी डिटेल यहाँ पर, देखते हैं अच्छे से। दोस्तों आज लास्ट में पैडागोजी के भी चार पांच क्वेश्चन लिए गए हैं, तो आप पूरी वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि अभी तक पैडागोजी के नहीं प्रश्न कराए थे मैंने, जितने भी PRACTICE SET कराए पैडागोजी अभी तक नहीं लिए, कंप्यूटर वगैरह सब करा दिए हैं लेकिन पैडागोजी के नहीं हुए हैं, तो उनको आप ज़रूर देखें, वीडियो को इसलिए लास्ट तक देखें। इस वीडियो में आपको मैंने आपको बता ही रखा है कि वीडियो में मिक्स प्रश्न लाती हूँ, हिस्ट्री भी है आपकी। हाँ, आज एक कमेंट हो रहा था कि आप जो है इंडियन हिस्ट्री ना कर, इंडियन हिस्ट्री और इंडियन ज्योग्राफी ना कराकर उसमें थोड़ा वर्ल्ड भी ले रहे हैं, तो वर्ल्ड के भी दो चार क्वेश्चंस हम ले लेते हैं, हो सकता है वहाँ से आपका आ जाए। वैसे है नहीं सिलेबस में आपका जो सीधा सीधा भारत की ही भारतीय भूगोल और भारतीय इतिहास ही दिखा रखा है, लेकिन फिर भी एक दो क्वेश्चंस करने में क्या जाता है, है ना। चलिए देख लीजिए, गोपाल कृष्ण गोखले कांग्रेस उदारवादी नरमपंथी दल के प्रमुख नेता थे। उन्होंने उन्नीस सौ पाँच के बनारस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। वे एक प्रमुख समाज सुधारक थे। उन्होंने उन्नीस सौ पाँच में servant, servant of India society की स्थापना की। वे महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। वे उन्नीस सौ बारह में गांधी जी के आमंत्रण पर दक्षिण अफ्रीका गए तथा वहाँ आंदोलन आंदोलनरत लोगों का सहयोग किया। बहुत अच्छे पॉइंट्स आपको ये पता चले हैं गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में, गोखले के बारे में। तो बहुत अच्छा प्रश्न है, इसको आप नोट डाउन भी कर सकते हैं अपनी नोटबुक में। चलिए आगे देखते हैं। नमक सत्याग्रह के दौरान गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने पर आंदोलन के नेतृत्व का भार जिन्होंने संभाला था वह थे, कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, अब्दुल कलाम आज़ाद या फिर अब्बास तैयब जी तो बताना है तो थर्टी एट का अगर आप लगा रहे हैं डी अब्बास तैयब जी तो बिल्कुल सही जा रहे हैं। देख लीजिए यहाँ पर इनकी डिटेल। नमक सत्याग्रह के दौरान गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने पर आंदोलन का नेतृत्व अब्बास तैयब जी ने संभाला। आंदोलन के आरंभ में गांधी जी ने इसकी घोषणा कर दी थी कि अगर मैं गिरफ्तार होता हूँ तो ये मेरा जो है आंदोलन का नेतृत्व संभालेंगे। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। फिलोसफी ऑफ बॉम्ब नामक विवरणिका विवर्णिका के लेखक थे। फिलोसफी ऑफ बॉम्ब के ये विवर्णिका थी, इसके लेखक कौन थे? भगत सिंह, रामप्रसाद बिस्मिल, भगवती चरण वोहरा या फिर श्यामजी कृष्ण वर्मा। तो बताइए जल्दी से, आपने लगा लिया होगा अगर अपना टिक, तो आपने अगर लगाया है सी भगवती चरण वोहरा तो आप बिल्कुल सही जा रहे हैं, अपने नंबर ऐड करते चलिए। अगला प्रश्न है फिलोसफी ऑफ, ये दोबारा रिपीट हो चुका है यहाँ पर, ये देख लीजिए। खिलाफत आंदोलन के साथ वह कौन सा आंदोलन आरंभ किया गया था, यहाँ पर इसकी डिटेल है, इसको आप देख सकते हैं। फिलोसफी ऑफ बॉम्ब नामक विरुणा के लेखक के हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के क्रांतिकारी नेता एवं भगत सिंह के सहयोगी भगवती चरण वोहरा थे। ये इनकी पूरी जानकारी है। मुझे लगता है ये जितने भी प्रश्न मैं आपके लिए लेकर आ रही हूँ ये प्रश्न कुछ अलग ही हैं, शायद आपको इस तरह के प्रश्न नहीं मिल रहे होंगे, तो ये प्रश्न बहुत अच्छे हैं और हो सकता है मिल भी रहे हों। अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो लाइक एंड शेयर करते रहिए साथ के साथ। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। खिलाफत आंदोलन के साथ और कौन सा आंदोलन आरंभ किया गया था? स्वदेशी आंदोलन, होम रूल आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर असहयोग आंदोलन। तो बताइए खिलाफत आंदोलन के साथ कौन सा आंदोलन आरंभ हुआ था? तो फोर्टी का आपका उत्तर हो जाएगा डी, असहयोग आंदोलन। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं विस्तार से। खिलाफत आंदोलन के साथ ही असहयोग आंदोलन का आरंभ 1920 में हो गया था। कलकत्ता के कांग्रेस विशेष अधिवेशन में असहयोग आंदोलन पास किया गया, जिसे दिसंबर 1920 के वार्षिक अधिवेशन में पुष्ट किया गया। बहुत अच्छी जानकारी, ये प्रश्न बन भी सकता है एग्जाम में। अगला प्रश्न है, संन्यासी विद्रोह भड़काने का स्थल था अवध, बंगाल, हरियाणा या फिर पंजाब। तो लगा लीजिए संन्यासी विद्रोह भड़क, भड़कने का स्थल कौन सा था? तो 41 का अगर आप लगा रहे हैं बी बंगाल, तो बहुत अच्छे जा रहे हैं आप, तैयारी अच्छी चल रही है आपकी। देख लीजिए इसकी डिटेल। संन्यासी विद्रोह का प्रमुख केंद्र बंगाल था। संन्यासी लोग तीर्थ यात्रा पर लगे करों से संतुष्ट थे। ये लोग शंकराचार्य के अनुयायी थे। शंकराचार्य के अनुयायी दस संप्रदायों में बटे थे। विद्रोही संन्यासी गिरी संप्रदाय से थे। विद्रोह का नेतृत्व अर्ध सामंती लोगों द्वारा किया गया, परंतु इसमें बेदखल किए गए किसान, विघटित सिपाही, सत्ता सत्ताच्युत जमींदार, धार्मिक नेता शामिल थे। <clears throat> सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में यानी कि सेवनटीन सिक्सटी थ्री में प्रारंभ हुआ यह विद्रोह। रुक रुक कर एटीन हंड्रेड तक चला। बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित आनंद मठ का कथानक इसी विद्रोह पर आधारित है। बहुत अच्छी जानकारी और बहुत ही अच्छा कंटेंट आपके लिए ये वीडियो पर पूरे बने रहिए और देखते रहिए। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, मुंडा बगावत का नेता कौन था? जल्दी से बताना है इसका। बिरसा था, कान्हू था, तिलक मांझी था और सीधो था। ये जो मुंडा बगावत था, ये आपने मुंडा के बारे में सभी ने सुन रखा है और मुझे लगता है ये आंसर मोस्टली स्टूडेंट का सही जाएगा। तो इसका नेता, मुंडा बगावत का नेता बिरसा था। चलिए आगे चलते हैं, इसकी डिटेल देखते हैं। अठारह सौ पचानवे उन्नीस सौ एक के बीच बिरसा मुंडा के नेतृत्व में हुआ यह विद्रोह सर्वाधिक चर्चित आदिवासी विद्रोह था। यह विद्रोह आधुनिक झारखंड में मुख्यतः जनजातियों की परंपरागत भूमि व्यवस्था खूंट कुट्टी में बदलाव कर ब्रिटिश सरकार द्वारा जमींदारी व्यवस्था थोपे जाने के विरोध बिरसा मुंडा के नेतृत्व में जनजाति ने विद्रोह का बिगुल फूंक दिया था। तो मुंडा के बारे में आज भी बिरसा के बारे में वहाँ पर क्या होता है, गीत भी गाए जाते हैं बिरसा मुंडा। आगे देख लीजिए, इंडियन नेशनल कांग्रेस के किस स्थान पर आयोजित अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने घोषणा की थी कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं उसे प्राप्त करके रहूँगा। ठीक है, तो आपको इतना तो पता था कि ये वाला प्रश्न जरूर आता है कि यह नारा किसने दिया कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। और आपको पता हो कि मैंने आपके ये जो नारे हैं, मैंने एक वीडियो कराई थी आपको जिसमें आपका वो अठारह सौ सत्तावन वाली क्रांति है, वहाँ पर मैंने नारे भी कराए हैं, बहुत सारे नारे कराए हैं वहाँ पर। तो सारे नारे उस वाली वीडियो में आप जाकर देखिए, जो आपकी शायद यूनिट थ्री या फोर में से है, तो वो आप देख सकते हैं, वहाँ पर नारे हैं। ठीक है, चलिए नारा तो देख लिया, लेकिन यह हमने कब किया था? उन्होंने 1905 में बनारस में, 1906 में कलकत्ता में, सूरत सूरत में 1907 में, या फिर लखनऊ 1916 में कब उन्होंने घोषणा की थी? तो अगर आप इसका उत्तर लगा रहे हैं डी लखनऊ, तो आप बिल्कुल सही जा रहे हैं। 1916 में लखनऊ में उन्होंने घोषणा की थी। यहाँ डिटेल है इसकी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1916 के लखनऊ अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने घोषणा की थी कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, जिसे मैं प्राप्त करके रहूँगा। इस अधिवेशन के अध्यक्ष अंबिका चरण मजूमदार थे। तो देखिए एक और जानकारी आपको प्राप्त हो गई, साथ में सन भी प्राप्त हो गया। और नारे तो आप देख ही लीजिए, क्योंकि यहाँ से आपके बारे में पूछा जा सकता है, करो या मरो, मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इस तरह के नारे जरूर आपके आएँगे। चलिए अगला देख लीजिए, बंगाल को विभाजित करने में लॉर्ड कर्जन का वास्तविक उद्देश्य था। क्या उद्देश्य था उनका? मुस्लिम बहुल एक प्रांत की सृष्टि, पूरी बंगाल के आर्थिक विकास में सहायता, बंगाल में राष्ट्रीयता से जुड़ी शक्तियों का निर्बलीकरण, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपका इसमें से जो आएगा सी आएगा, बंगाल में राष्ट्रीयता से जुड़ी शक्तियों का निर्बलीकरण। ठीक है, इसलिए उन्होंने क्या किया, उसको विभाजित कर दिया।
जिससे वो मज़बूत ना हो सके। बंगाल विभाजन करने का लॉर्ड कर्जन का वास्तविक उद्देश्य बंगाल की राष्ट्रवादी शक्तियों को कमज़ोर करना था। बंगाल विभाजन के परिणामस्वरूप ही स्वदेशी आंदोलन हुआ। कालांतर में हुए तीव्र विद्रोह के कारण लॉर्ड हार्डिंग के कार्यकाल में दिल्ली के दरबार में 1911 में बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, निमांकित में वह कौन सा व्यक्ति था जिसने वर्ष 1931 में गुरुवायूर मंदिर में अछूतों के प्रवेश संबंधी प्रयास का नेतृत्व किया था? बहुत अच्छा प्रश्न है, बिल्कुल यूनिक प्रश्न है, देख लीजिए। 45 का आपका अगर आप लगा रहे हैं B P S Thiru P S Thiruvambady, तो बहुत अच्छे आप जा रहे हैं, इनमें से और कोई नहीं है, यही इसका आंसर है। चलिए देख लीजिए, इसकी डिटेल देखते हैं। गुरुवायूर सत्याग्रह एक नवंबर 1931 में शुरू किया गया था। यह आंदोलन केरल के प्रसिद्ध गुरुवायूर मंदिर में दलितों एवं पिछड़ों को प्रवेश दिलाने में संबंधित था। पी सुब्रह्मण्यम तिरुबाम्बू ने सोलह संघ सेवकों के साथ इस आंदोलन का नेतृत्व किया। इस आंदोलन के अन्य प्रमुख नेता के केलपप्पड़, ए के गोपालन, पी कृष्ण पिल्ले आदि थे। तो बहुत अच्छा प्रश्न है, बिल्कुल अलग हटके प्रश्न है, याद कर लीजिए इसको। निम्नलिखित में वह कौन सा पत्र था जिसे 1932 में हरिजन बंधु में परिवर्तित कर दिया गया था? यंग इंडिया, नवजीवन, नवभारत या फिर नवशक्ति? तो बताना है इन चारों में से कौन सा पत्र था जिसे हरिजन बंधु के नाम से फिर परिवर्तित कर दिया, कब? 1932 में। प्रश्न नोट डाउन करने लायक है, आपकी नोटबुक में कर लीजिए। अगर आंसर आप इसका लगा रहे हैं क्या नवजीवन, तो आप बिल्कुल सही जा रहे हैं। देख लीजिए इसकी डिटेल। 1921 में गांधी जी ने साप्ताहिक पत्र नवजीवन का प्रकाशन शुरू किया, जो 1932 में हरिजन बंधु में परिवर्तित हो गया। ठीक है, किस जिस वर्ष क्रिप्स मिशन भारत में आया वह था 1928, 1942, 1940 या फिर 1945। तो बता दीजिए इसका आंसर जल्दी से, आप क्या लगा रहे हैं? अगर आप लगा रहे हैं सी तो 1942, तो आप बिल्कुल सही जा रहे हैं। प्रश्न बहुत ये कहना चाहिए आम प्रश्न हो चुका है, यह प्रश्न एग्जाम में मोस्टली बनता है। देख लीजिए इसकी डिटेल। द्वितीय विश्व युद्ध में भारत का समर्थन प्राप्त करने के लिए स्टेफोर्ड क्रिप्स ने 22 मार्च 1942 को भारत पहुंचकर एक प्रस्ताव प्रस्तुत किया, जो क्रिप्स मिशन के नाम से जाना जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है ये आपके लिए। वह कौन सा वर्ष था जब इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पूर्ण स्वाधीनता का अपना लक्ष्य अंगीकृत किया? 1919 में, उन्नीस सौ उनतीस में, 1933 में, 1945 में, तो वह था उन्नीस सौ उनतीस। चलिए आगे चलते हैं। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर में आयोजित वार्षिक अधिवेशन में पूर्ण स्वाधीनता का लक्ष्य रखा गया। इस अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी।
किस आंदोलन के चलते रविंद्रनाथ ठाकुर ने आमार सोनार बांग्ला नामक गीत की रचना की? बहुत अच्छा प्रश्न है, नोट डाउन करने लायक है, कर लीजिए। खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो बताइए कब उन्होंने आमार सोनार बांग्ला, तो अगर आप लगा रहे हैं स्वदेशी आंदोलन तो बिल्कुल सही है, इस गीत की रचना की थी। ठीक है, देख लीजिए डिटेल। 16 अक्टूबर 1905 के बंगाल विभाजन एवं उसकी प्रतिक्रिया में आरंभ स्वदेशी आंदोलन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने आमार सोनार बांग्ला गीत लिखा, जो उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश का राष्ट्रीय गीत या राष्ट्र सॉरी राष्ट्रीय गान बना। ठीक है, ये बहुत अच्छा प्रश्न है, अलग हटके है, इसको याद कर लीजिए। 2011 ये कौन सा आंसर आ गया, ये प्रश्न शायद कट गया यहाँ पर, है ना। चलिए अगला देख लीजिए। नीचे दिए गए युग्मों में कौन सा सुमेलित नहीं है? ये प्रश्न अच्छा था, ये शायद प्रश्न है पीडीएफ में गलती हो गई। नीचे दिए गए युग्मों से कौन सा सुमेलित नहीं है? लखनऊ छावनी, कानपुर नगर निगम, गाजियाबाद, काकोरी। तो बताइए इसमें कौन सा सही नहीं है? तो लखनऊ तो सभी को पता है, 58 में जो आपका आंसर लगेगा बता दीजिए, जल्दी लगा लीजिए आंसर अपने आप। काकोरी नगर पंचायत है या स्थानीय निकाय है, कौन सा? इसमें तीन सही है और एक आपका सही नहीं है, तो कौन सा आपका सही नहीं जा रहा है? तो इसमें सी जो है सही नहीं है, गाजियाबाद नगर पालिका परिषद नहीं है, गाजियाबाद जो है नगर निगम है, ये नगर निगम है। चलिए इसकी डिटेल यहाँ पर देख लीजिए। लखनऊ छावनी परिषद है, बिल्कुल सही है। कानपुर नगर निगम है, बिल्कुल सही है। काकोरी नगर पंचायत है, बिल्कुल सही है। लेकिन गाजियाबाद नगर पालिका परिषद नहीं, नगर निगम है। ठीक है, ये भी आप नोट कर लीजिए, बन सकता है आपके ASSISTANT PROFESSOR के एग्जाम में ही। निम्नलिखित में से किस प्रस्ताव का प्रस्ताव का प्रासंगिक संबंध संघीय बजट से है? निंदा प्रस्ताव, ध्यान आकर्षण प्रस्ताव, कटौती प्रस्ताव या स्थगन प्रस्ताव। प्रासंगिक संबंध संघीय बजट से है, तो आप लगा लीजिए इसका उत्तर। तो इसका आपका सी कटौती प्रस्ताव से है। इसकी डिटेल जानते हैं क्या है। कटौती प्रस्ताव का संबंध संघीय बजट से है, बजट से है, बजट से नहीं, बजट से है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार एक वार्षिक वित्तीय विवरण संसद के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है, जिसे बजट कहते हैं। बजट सबको पता चल गया ना क्या किसको कहते हैं। संसद में बजट पेश करने के बाद उस पर सामान्य चर्चा होती है। तत्पश्चात लोकसभा विभागानुसार अनुदान की मांगों पर चर्चा करती है। लेकिन अनुदान की मांगों पर चर्चा के दौरान यदि कोई सदस्य चाहता है कि बजट में किसी विभाग के लिए आवंटित राशि में कटौती की जाए, तो वह सदस्य एक नोटिस देकर इस संबंध में प्रस्ताव पेश करता है। इस प्रस्ताव को कोटि प्रस्ताव या कटौती प्रस्ताव कहते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिली है, बजट से संबंधित भी, बजट के बारे में भी, और बजट में कटौती कैसे होती है, ये सब आपको मिल चुका है। यह तीन प्रकार से किया जाता है। कैसे? नीतिगत कटौती, मितव्ययता कटौती या फिर सांकेतिक कटौती। किस तरह की कटौती में वे प्रस्ताव भेजते हैं, फिर उसी प्रकार से ये कटौती की जाती है। तो मुझे लगता है कुछ यूनिक आपको प्रश्न मिल रहे हैं और आपको बहुत अच्छा भी लग रहा है प्रश्नों को देखकर। तो संविधान का कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण का निषेध करता है? बच्चों के शोषण का निषेध करता है कि बच्चों का शोषण नहीं होना चाहिए। तो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद उन्नीस, सत्रह, तेईस या फिर चौबीस। तो जल्दी से लगा लीजिए आंसर। और ये प्रश्न बहुत कॉमन है, मुझे लगता है इसका आंसर सभी को पता होगा। और अगर आप लगा रहे हैं डी तो आप बिल्कुल सही जा रहे हैं। अनुच्छेद चौबीस जो है बच्चों के शोषण का निषेध करता है। चलिए देख लीजिए डिटेल। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौबीस बच्चों के शोषण का निरोध करता है या विरोध करता है। इसके अनुसार चौदह वर्ष से कम आयु के किसी बालक को किसी कारखाने खान में काम करने के लिए नियोजित नहीं किया जाएगा या किसी अन्य अन्य किसी परिसंकट में नियोजन में नहीं लगाया जाएगा। लेकिन आपने देखा होगा, लेकिन ये सब कुछ फॉलो नहीं होता है। मजबूरी वहाँ तक बच्चों को लेकर जाती है और इतनी उम्र के बच्चे, बहुत बच्चे काम भी करते हैं। हिंदी में एक चैप्टर भी था हाई स्कूल में, इन्हीं के ऊपर बच्चों के, बच्चे काम पर जा रहे हैं। हाई स्कूल में हिंदी में अगर आपने पढ़ा हो, बच्चे काम पर जा रहे हैं, लास्ट में ही है वो चैप्टर, तो वो भी बहुत अच्छा चैप्टर है बच्चों के लिए कि कि आज ये, आज जिस उम्र में इन्हें बस्ते लेने चाहिए, स्कूल जाना चाहिए, ये काम पर जा रहे हैं। भारत के संविधान में जिसकी संस्कृति पर मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया वह थी, कौन सी थी बताइए? बलवंत राय मेहता समिति, आयंग आयंगर समिति, स्वर्ण सिंह समिति या फिर ठक्कर आयोग। जल्दी से आंसर लगाइए। और ये क्वेश्चंस आपके जो है नेट के सिलेबस में भी बन सकता है, जिनका भी नेट क्वालिफाई नहीं हुआ है, जो ASSISTANT PROFESSOR के एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, उसमें आपको पता ही है कि नेट और पीएचडी दोनों ही एग्ज़ाम में बैठेंगे। तो जिनका अभी तक नेट क्वालिफाई नहीं हुआ है तो वहाँ यहाँ से प्रश्न बहुत बनेंगे आपके एग्ज़ाम में अगर आप देने जाएँगे तो। ठीक है, चलिए इसका आंसर देख लीजिए। सिक्सटी वन का आपका सी, स्वर्ण सिंह समिति। चलिए आगे चलते हैं, इसकी डिटेल देखते हैं। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य को स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा भाग चार के इक्यावन ए फिफ्टी वन ए में कुल दस मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था। वर्तमान में मूल कर्तव्यों की कुल संख्या ग्यारह है। ग्यारहवां मूल कर्तव्य छियासी, एट्टी सिक्सवें छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार द्वारा जोड़ा गया। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है आपके लिए। किसी भी कंपटीशन में आप बैठे इस तरह के प्रश्न आते ही हैं। पंचायतों में अध्यक्ष पद के लिए आरक्षण का आधार है लिंग और धर्म, धर्म और जाति, जाति और आयु, लिंग और जाति। तो बताइए पंचायतों में अध्यक्ष पद के लिए आरक्षण का क्या आधार है? तो 62 का अगर आप लगा रहे हैं डिंग, डी लिंग और जाति, तो आप बिल्कुल सही हैं। देख लीजिए।
यहाँ पर इसकी डिटेल कट चुकी है, कोई बात नहीं, आपको आंसर तो मिल गया ना। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है? अगर आपको इसकी जानकारी चाहिए तो मैं स्क्रीनशॉट आपको सेंड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप बता देना। आपके जो कमेंट होते हैं वहाँ पर भी इसका स्क्रीनशॉट आपको सेंड हो सकता है, आप बता देना इसकी डिटेल चाहिए इस वाले प्रश्न की। तो चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? यहाँ पर आपको उत्तर ये दिखाई दे गया है, बी इसका सुमेलित नहीं है। अब इसकी सुमेलित देख लेते हैं। यहाँ पर कौन सा सुमेलित बैठेगा? 226 अनुच्छेद में उच्च न्यायालय के रिट निकालने की शक्ति होती है, ये वाला नहीं होता है। अनुच्छेद 79 में संसद का गठन है, अनुच्छेद एक सौ तिरपन में राज्यों का राज्य का राज्यों के राज्यपाल का है, अनुच्छेद एक सौ चौबीस सर्वोच्च न्यायालय का है, लेकिन 226 उच्च न्यायालय के रिट निकालने की शक्ति से है। चलिए आगे चलते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन किसके जिसके विभाजन से संपन्न हुआ वह है, बताइए किससे? महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश से, मध्य प्रदेश से या बिहार से? इन चारों राज्यों में से किससे छत्तीसगढ़ का राज्य का गठन हुआ है? तो ये तो बहुत आसान प्रश्न है, इसका उत्तर आपने समझ ही लिया होगा, मध्य प्रदेश से हुआ है। अब ये कब हुआ है पूरी विस्तृत जानकारी यहाँ समझते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश को विभाजित करके किया गया। यह भारत का 26वां राज्य है। अगर आपको पता है कितने राज्य हैं, ये मैं ये वाली भी मैं वीडियो आप लोगों के लिए बना चुकी हूँ। UPHESC के आपके जो एग्ज़ाम है ASSISTANT PROFESSOR का, ये सब मैं पूरे राज्य के जितने भी केंद्र शासित प्रदेश हैं ये सब भी वीडियो मैं आपके लिए डाल चुकी हूँ, उसको आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अभी तक के जितने राज्य हैं करंट में, ठीक है। अगर नहीं मिली है आपको तो दोबारा कोशिश करते हैं बनाने की। वैसे मैं भी चेक करूँगी कि इस तरह की वीडियो आप तक अभी आपको मिली है या नहीं है। वैसे मुझे लगता है कि मैंने इस तरह की वीडियो बना चुकी हूँ। अब इतनी वीडियो बन चुकी हैं तो वो याद भी नहीं है कितनी कहाँ से डाली गई हैं, पर मुझे लगता है डाल चुकी हूँ मैं। चलिए देखते हैं, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्य मनोनीत किए जा सकते हैं, बताइए। ये तो बहुत कॉमन प्रश्न है और ये आप अभी तक कंपटीशन में करते ही आ रहे हैं तो ये पता ही है। 65 का आपका आंसर क्या हो रहा है, 12। चलिए देख लीजिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एटी थ्री के एटी यहाँ पर थ्री इसका नंबर है के अंतर्गत राष्ट्रपति राज्यसभा में साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा में विशेष ज्ञान रखने वाले 12 सदस्यों को मनोनीत करता है। अगर आप साहित्य से हैं, आप विज्ञान से हैं, आप कला से हैं, आप समाज सेवा करते हैं तो क्या है, राष्ट्रपति जी आपको मनोनीत कर सकते हैं राज्यसभा में, और वो 12 सदस्यों को कर सकते हैं। तो आपको इतना तो पता था ये आंसर, लेकिन शायद इतनी जानकारी नहीं थी, तो आज ये भी मिल चुकी है। चलिए आगे चलते हैं। आ गए हैं आपके अब प्रश्न शिक्षण से संबंधित। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन शैक्षणिक योजना में क्षमता निर्माण कार्य में संबंध रखता है? आंसर आपको सीधा सीधा पता चल गया, डी एन, इसको लिख लीजिए, एन यू ई, ठीक, एक मिनट रुकिए, N U E P A. तो क्या बना? पहचान गए होंगे एकदम से, जो नेट की तैयारी कर रहे हैं वो एकदम से इसको पहचान गए होंगे, क्योंकि नेट में भी ये आपका है। देख लीजिए डिटेल इसकी। शैक्षिक योजना में क्षमता निर्माण कार्यक्रम से संबंध संस्थान राष्ट्रीय शैक्षिक योजना एवं प्रशासनिक विश्वविद्यालय, इसकी आपको हिंदी में भी फुल फॉर्म पता चल गई है, इंग्लिश में भी आपको इसकी फुल फॉर्म पता चल गई है। फुल फॉर्म भी ज़रूर आती है नेट के सिलेबस में और यहाँ भी आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है। तो न्यूपा प्रारंभ यह संस्थान national institution of educational planning and administration यानी कि निपा के नाम से था और यूनेस्को से संबंध था। अब ये न्यूपा एक स्वायत्तशासी संस्थान है। तो बहुत कुछ उसमें चेंजिंग हो चुके हैं, नाम बदल दिया, नाम बदल गया है। पहले ये इसके संबंधित था, अब ये अपनी स्वायत्तशासी संस्था है। तो इसके बारे में पूरी जानकारी और ये जो है आपके नेट के सिलेबस में भी आता है, अच्छे से इसको पढ़ लीजिए। चलिए आगे चलते हैं प्रश्न पर। इंग्लिश का वर्जन ये है, हिंदी का यहाँ पर है, पढ़ लीजिए। शिक्षक कक्षा में एक संदेश शब्दों या चित्रों में भेजता है, विद्यार्थी वास्तव में है। जब एक शिक्षक यानी कि एक टीचर आपका अध्यापक कक्षा में एक संदेश भेजता है, किसके द्वारा? शब्दों या चित्रों के माध्यम से भेजता है, तो तब विद्यार्थी वास्तव में क्या होता है? एनकोडर्स होता है, डिकोडर्स होता है। तो यहाँ आपको बताना है कि वह क्या होता है। तो जल्दी से इसका उत्तर सोच लीजिए। इसका उत्तर आपको बताते हैं अभी, जल्दी आप पहले सोच लीजिए। प्रश्न भी शायद मेरा आधा ही आज या पीडीएफ में कुछ हमारी समस्याएँ पैदा हो गई हैं आज आपके लिए। चलिए आंसर अगर यहाँ पर सी डी ऑप्शन नहीं है तो कोई बात नहीं, आंसर यहाँ पर बी है, डिकोडर्स है। क्या है विद्यार्थी यहाँ पर? डिकोडर्स है और एक शिक्षक क्या है? एनकोडर्स है। ये डिकोडर एनकोडर आपके नेट के सिलेबस में ज़रूर आते हैं, इनको नोट डाउन करते रहिए। और आपको पता ही है ना कि जो आप असिस्टेंट का देने जा रहे हैं और ये नेट का दोनों सेम से ही सारा सिलेबस है, थोड़ा बहुत यूनिट्स का अंतर है। चलिए अगला देख लीजिए, शिक्षण संबंधी सहायक उपकरणों की उपयोगिता के में औचित्य का आधार है क्या है? कक्षा में विद्यार्थियों का ध्यान आकर्षित करना, कक्षा में अनुशासनहीनता की समस्याओं को कम करना, विद्यार्थियों के अधिगम परिणाम को इष्टतम करना, अधिगम कार्यों में विद्यार्थियों को प्रभावी ढंग से लगाना। तो इसमें ये कह रहा है कि औचित्य का आधार है, जो सहायक उपकरण होते हैं शिक्षण संबंधी, उनका औचित्य आधार क्या होगा इसमें। तो हमें वैसे तो हमें सारे ही सही लग रहे हैं, लेकिन हम इसमें कौन सा लगाएंगे? अधिगम कार्यों में विद्यार्थियों को प्रभावी ढंग से लगाना, ठीक है। अब जैसे आप अभी प्रभावी ढंग से लगे हुए हैं, अगर सीधा सीधा आपके सामने बुक रख दी जाती तो शायद आपको वो चीज़ पसंद ना आती। अब आप अच्छे से नेट से यहाँ से तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए रोज़ नए ये प्रश्न मिल रहे हैं, सीधे सीधे आपको नोट्स ही पढ़ाए चले जाते तो शायद आपको इंटरेस्ट ना आता।
तो चलिए देख लीजिए, शिक्षण संबंधी सहायक उपकरणों की सहायता से विद्यार्थियों को अधिगम कार्यों में प्रभावी ढंग से लगाया जा सकता है। शिक्षण संबंधी सहायक उपकरण शिक्षक के लिए अधिगम कराने, सिखाने की प्रक्रिया को सुगम बना देते हैं तथा इनसे उनके कार्य में विशेषता आ जाती है तथा विद्यार्थी की भी दिलचस्पी लेते हैं, जैसा कि आप अभी ले रहे हैं पीडीएफ में बनाकर मेहनत करने के बाद आप लोगों के लिए सारा कंटेंट लेकर आते हैं तो आपको पसंद भी आता है, आप कमेंट भी करते हैं, लाइक भी करते हैं, शेयर भी करते हैं और कुछ ऐसे हैं जो अनलाइक भी कर देते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता ये कितनी मेहनत से तैयार होती हैं। तो आप मेहनत की कदर करना सीखिए जो अनलाइक करते हैं। चलिए प्रश्न देख लीजिए, कक्षा में विद्यार्थियों द्वारा संदेश ग्रहण पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले आंतरिक एवं बाह्य कारकों को क्या कहा जाता है? बताइए, प्रतिपुष्टि या विखंडन या प्रवहण या फिर शोर, बताइए क्या कहते हैं? ये सभी को पता है कि जब आपके बाह्य कारक जो आपके जब आप पढ़ाते हो तो या कोई संदेश आप बच्चों तक पहुंचाना चाहते हो तो किस तरह के ये होते हैं। तो लगाइए जल्दी से आंसर। तो अगर आपने लगाया है क्या क्या लगाया है जल्दी से बता दीजिए, आप क्या लगा रहे हैं, जल्दी लगाइए। डी शोर, बहुत ही आसान इसका उत्तर था। चलिए आगे चलते हैं, डिटेल समझते हैं। कक्षा में विद्यार्थियों द्वारा संदेश ग्रहण करने की प्रक्रिया बहुत भारी बाहरी तथा कक्षा के अंदर ही उत्पन्न अन्य विद्यार्थियों की बातचीत या शोर मचाने से बाधित होती है। जब आप लोग पढ़ाते हैं, हम भी पढ़ाते हैं, तो जब शोर होता है तो शायद हम अपनी बातें स्टूडेंट तक नहीं पहुंचा पाते सही ढंग से। जब वो शांत होते हैं तभी हम उन तक अपना संदेश दे पाते हैं। और कभी-कभी हम क्लास में भी पढ़ा रहे होते हैं तो बाहर से शोर आता है तो वो हमें बाधित करता है अपनी बात बच्चों तक पहुंचाने के लिए। तो ये तो बहुत आसान था और इसको बहुत से बच्चे गलत ही कर कर आते हैं एग्ज़ाम में। ठीक है, चलिए आपकी यूनिट के ये 25 क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं। इस वाली जो आपका ये सेट था पसंद आए हैं तो लाइक एंड शेयर तो बनता ही है, करते रहिए। और हिंदी मिरर के साथ ऐसे ही नए नए प्रश्नों के लिए और साथ में आपके जो कंसेप्ट हैं उनके लिए जुड़े रहिए। दोस्तों कंसेप्ट के लिए लेकर बात याद आई कि अगर आपको आपके जितने भी यूनिट हैं सिक्स सेवन उनमें से अगर किसी टॉपिक को कंटेंट क्लियर करना है, कंसेप्ट क्लियर करना है तो उसका कंटेंट भी आपको दे दिया जाएगा। कंसेप्ट के बारे में आप बताएंगे कि कौन सा टॉपिक को आपको कराना है तो हम तभी उसकी पीडीएफ आपको दे दे पाएंगे। वैसे मैंने सारे ही जितने भी आपकी यूनिट हैं सबके ही मैंने कंसेप्ट डाले हुए हैं तो उनको आप देख सकते हैं। इस कंसेप्ट के साथ साथ मैंने MCQ भी बनाए हैं वहाँ पर, तो आप देखिए प्लेलिस्ट में जाकर, आप इस सिर्फ ये PRACTICE SET ही ना कीजिए, प्लेलिस्ट में जाकर और वीडियो भी देखिए। चलिए ठीक है, करिए लाइक एंड शेयर अगर पसंद आई है वीडियो।